नमस्कार साथियों, Riyan learning concept के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। हमारे द्वारा फोर के पैनल के साथ और पूर्ण तकनीक के साथ राजनीति विज्ञान के विद्यार्थियों के हित को देखते हुए डिजिटल प्लेटफॉर्म की स्थापना की गई है। सबसे पहले तो आप सभी को नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएँ। नया साल आपके लिए अच्छा हो, आप नए साल में सफलता प्राप्त करें, आप जैसा चाहें वैसे। मेरे द्वारा यूट्यूब पर राजनीति विज्ञान से संबंधित विभिन्न टॉपिक्स पर चर्चा की जा रही है। आज मैं आपको एक जानकारी देना चाहूँगा कि हमारे द्वारा राजनीति विज्ञान को सूक्ष्म, गहन, व्यवस्थित, सरल और सहज तरीके से यूट्यूब पर पढ़ाया जाएगा। राजनीति विज्ञान को मेरे द्वारा एक नई शैली के द्वारा पढ़ाया जाएगा, जिसको मैं वैज्ञानिक शैली कहता हूँ, जिसके द्वारा आपके वैज्ञानिक चिंतन और वैज्ञानिक दृष्टिकोण का भी विकास होगा। राजनीति विज्ञान को समझने में आपको सहायता मिलेगी। हमारे चैनल से जो भी विद्यार्थी UGC, NTA, UGC NET, state PCS या फिर यूपीएससी या फर्स्ट ग्रेड स्कूल लेक्चरर या फिर एमए, बीए, ग्रेजुएशन का जो भी विद्यार्थी है वो हमारे चैनल से जुड़ सकता है और राजनीति विज्ञान पर कमांड हासिल कर सकता है, राजनीति विज्ञान पर अपनी पकड़ मजबूत बना सकता है। ये चैनल राजनीति विज्ञान के हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों के लिए वरदान साबित होगा, क्योंकि राजनीति विज्ञान को यहाँ अंग्रेजी माध्यम की जो बुक्स हैं उनका हिंदी अनुवाद करके मेरे द्वारा समझाया जाएगा, पढ़ाया जाएगा। इस चैनल पर आप राजनीति विज्ञान को जीवन तरीके से पढ़ सकते हो, समझते हुए, सीखते हुए जीवन तरीके से कैसे राजनीति विज्ञान को समझा जा, जा सकता है, उसकी विभिन्न अवधारणाओं को कैसे समझा जा सकता है, आप इस पर सीख सकते हो। यहाँ पर मैं एक नेल्सन मंडेला के कोटेशन को कोट करना चाहूँगा। नेल्सन मंडेला ने एक कोटेशन दिया है, उन्होंने कहा है कि शिक्षा वो शक्तिशाली हथियार है जिसके द्वारा पूरी दुनिया को बदला जा सकता है, क्योंकि शिक्षित व्यक्ति की समझ विकसित होती है, शिक्षित व्यक्ति का वैज्ञानिक दृष्टिकोण होता है, वो समाज को समझ सकता है, वो राजनीति को समझ सकता है, वो अर्थव्यवस्था को समझ सकता है, वो देश में कौन कौन सी गतिविधियाँ हो रही हैं उनको समझ सकता है, इसलिए वो परिवर्तन कर सकता है। तो आज हमारे द्वारा, मेरे द्वारा आपको ये बताया जाए कि सबसे पहले हम कौन कौन से टॉपिक कवर करेंगे, राजनीति विज्ञान का कौन सा पार्ट कवर करेंगे। राजनीति विज्ञान के हम political theory की चर्चा करेंगे। आज political theory में हम कौन कौन से पार्ट को कवर करने वाले हैं। Political theory, राजनीतिक सिद्धांत। राजनीतिक सिद्धांत राजनीति विज्ञान का एक महत्वपूर्ण पार्ट है। तो राजनीतिक सिद्धांत को समझे बिना, political theory को समझे बिना आप राजनीति विज्ञान को नहीं समझ सकते। हम राजनीतिक सिद्धांतों में या political theory में कौन कौन से टॉपिक कवर करेंगे, इस पर हम चर्चा करेंगे आज। सबसे पहले हम स्टेट को लेंगे। स्टेट, स्टेट का डिटेल्ड वे में या डिटेल स्टडी करेंगे स्टेट की। दूसरा टॉपिक हमारा रहेगा डेमोक्रेसी, लोकतंत्र। लोकतंत्र के विभिन्न प्रकार, लोकतंत्र के सिद्धांत, लोकतंत्र के मॉडल, ये सब हम इस चैनल पर समझेंगे। फिर इसके बाद है पावर, शक्ति किसे कहते हैं, पावर के विभिन्न एस्पेक्ट्स क्या हैं, डायमेंशन क्या है, वो सभी हम इस चैनल पर समझेंगे। फिर राइट्स, राइट्स के बाद में हम जस्टिस। हाँ, मैं आपको जानकारी देना चाहूँगा कि हमारे इस यूट्यूब चैनल पर, Riyan learning concept चैनल पर मेरे द्वारा कुछ वीडियोज़ अपलोड किए गए हैं। आप अपनी कंसेप्चुअल क्लैरिटी बिल्ड करने के लिए, अवधारणात्मक समझ विकसित करने के लिए आप हमारे इस चैनल पर जाके हमारे वीडियो प्लेलिस्ट से वो वीडियो देख सकते हैं, समझ सकते हैं। जस्टिस में हम जॉन रोल्स के न्याय को सिद्धांत, न्याय के सिद्धांत को समझेंगे, थ्योरी ऑफ जस्टिस। उसके बाद में हम समझेंगे माइकल सैंडल के कम्युनिटेरियन क्रिटिक। माइकल सैंडल एक कम्युनिटेरियन थिंकर है, माइकल सैंडल। माइकल सैंडल ने कम्युनिटेरियन क्रिटिक। इसके बाद हम रोनाल्ड ड्वोर्किन के इक्वलिटी ऑफ रिसोर्स के सिद्धांत को समझेंगे। रोनाल्ड ड्वोर्किन एक इगालिटारियन थिंकर है, रोनाल्ड ड्वोर्किन। इसकी, इनकी थ्योरी है रोनाल्ड ड्वोर्किन की इक्वलिटी ऑफ रिसोर्स, संसाधनों की समानता।
इसके बाद हम रॉबर्ट नोजिक और आयन रैंड दो थिंकर हैं, इनको समझेंगे। Robert Nozick, Robert Nozick, Robert Nozick की एंटाइटलमेंट थ्योरी पर मैंने एक वीडियो बना रखा है यूट्यूब पर, आप वहाँ पर वीडियो प्ले लिस्ट में जा कर के देख सकते हो। आयन रैंड, इन थिंकर्स को समझेंगे। ये स्वेच्छातंत्रवाद से जुड़े हैं। इसके बाद हम इक्वलिटी के कंसेप्ट पर को डिटेल में समझेंगे, इक्वलिटी। इसके बाद लिबर्टी की कंसेप्ट पर हम प्रकाश डालेंगे। हमारा एक आईजिया बर्लिन की टू कंसेप्ट ऑफ लिबर्टी पर एक वीडियो बनाया गया है यूट्यूब चैनल पर, आप वहां पर जाकर के वो देख सकते हो। फिर हम लिबरलिज्म को समझेंगे। हम सबसे पहले लिबरलिज्म को समझेंगे, उसमें हम लिबरलिज्म के विभिन्न वेरिएंट्स को समझेंगे। लिबरलिज्म का ओल्डेस्ट फॉर्म, जो प्योरेस्ट फॉर्म है, वो क्लासिकल लिबरलिज्म है। उसके बाद हम मॉडर्न लिबरलिज्म को समझेंगे, उसके बाद हम नियो लिबरलिज्म को समझेंगे, उसके बाद हम नियो क्लासिकल लिबरलिज्म को समझेंगे। लिबरलिज्म, उदारवाद, उदारवाद को समझे बिना आप राजनीति विज्ञान को कंप्लीट नहीं समझ सकते। इसके बाद socialism, socialism and Marx, Marxism को समझेंगे। मार्क्सिज्म एक बहुत ही महत्व, महत्वपूर्ण अवधारणा है political theory में, पोस्ट मॉडर्निज्म। तो कई विद्यार्थियों के लिए बड़ी समस्या है कि पोस्ट मॉडर्निज्म है क्या, उसको भी हम समझेंगे। पोस्ट मॉडर्निज्म, पोस्ट मॉडर्निज्म। इसके बाद समझेंगे हम फेमिनिज्म। फेमिनिज्म पर हमारी एक पूरी लेक्चर सीरीज आएगी, उसको आप हमारे यूट्यूब चैनल पर देख सकते हो, फेमिनिज्म। फेमिनिज्म के बाद हम समझेंगे फासिज्म, जो सर्वाधिकारवादी विचारधारा है, फासिज्म और नाजिज्म। फासिज्म के बाद हम समझेंगे मल्टीकल्चरलिज्म। मल्टीकल्चरलिज्म एक बहुत महत्वपूर्ण अवधारणा है, मल्टी मल्टीकल्चरलिज्म।
बहुसंस्कृतिवाद मल्टीकल्चरलिज्म। मल्टीकल्चरलिज्म में हम क्या क्या समझेंगे, इस, इसको हम थोड़ा इनके सब टॉपिक देख लेते हैं मल्टीकल्चरलिज्म के। इसमें हम थिक एंड थिन मल्टीकल्चरलिज्म को समझेंगे। थिक एंड थिन मल्टीकल्चरलिज्म। इसके बाद हम will Kymlicka and Bhikhu Parekh के मल्टीकल्चरलिज्म पर जो आइडियाज़ हैं उनको पढ़ेंगे। Will Kymlicka, Will Kymlicka and Bhikhu Parekh, Bhikhu Parekh के इम्पोर्टेंट विचार पढ़ेंगे। इसके बाद हम critique of multiculturalism, critique multiculturalism की क्या आलोचना की गई है, critique, criticism, critique of multiculturalism को डिस्कस करेंगे। फेमिनिस्ट क्रिटिक ऑफ मल्टीकल्चरलिज्म, नारीवादियों ने बहुसंस्कृतिवाद की क्या आलोचना की है उसको भी हम समझेंगे। Feminist critique, feminist critique of multiculturalism, feminist critique of multiculturalism को समझेंगे। इसके बाद एक इम्पोर्टेंट कंसेप्ट कंजर्वेटिज्म, जो एक आइडियोलॉजी है, कंजर्वेटिज्म, कंजर्वेटिज्म को समझेंगे, रूढ़िवाद। कंजर्वेटिज्म के साथ साथ हम नियो कंजर्वेटिज्म को भी समझेंगे, नियो कंजर्वेटिज्म। इसके बाद हम सिटीजनशिप पर प्रकाश डालेंगे, सिटीजनशिप, नागरिकता। सिटीजनशिप के बाद हम इकोलॉजिज्म पढ़ेंगे, पारिस्थितिकीवाद, इकोलॉजिज्म। इसके बाद हम इकोलॉजिज्म को डिस्कस करेंगे और अंत में हमारा टॉपिक होगा, अंत में क्या, सबसे पहले इसी टॉपिक पर हम डिस्कस करेंगे political theory meaning, political theory meaning, political theory meaning, nature and approaches, nature and approaches.
डिस्कस करेंगे। हम सबसे पहले शुरुआत क्लासिकल लिबरलिज्म से करेंगे। क्लासिकल लिबरलिज्म क्या है, लिबरलिज्म के विभिन्न वेरिएंट्स क्या है, लिबरलिज्म के कोर वैल्यूज़ और कोर कंसेप्ट्स क्या हैं, उन सभी पर हम डिस्कस करेंगे। हमारा सबसे पहला जो टॉपिक होगा वो होगा क्लासिकल लिबरलिज्म। इसको हम लिबरलिज्म का ओल्डेस्ट फॉर्म भी कहते हैं, लिबरलिज्म का प्योरेस्ट फॉर्म भी कहते हैं। हिंदी में इसको शास्त्रीय उदारवाद, नकारात्मक उदारवाद, पुराना उदारवाद भी कहते हैं। आज हमने ब्रीफली डिस्कस किया कि हम political theory में कौन-कौन से टॉपिक आपके लिए कवर करेंगे, उन स-, इन सभी टॉपिक्स पर हम प्रकाश डालेंगे, आपको समझाने की कोशिश करेंगे। हमारे, मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा आप सभी से कि हमारे यूट्यूब चैनल पर कुछ वीडियोज़ मेरे द्वारा अपलोड किए गए हैं, आप वहाँ जाकर के वीडियो प्लेलिस्ट में जाकर के उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। अगला वीडियो हमारा क्लासिकल लिबरलिज्म पर आएगा, आप जुड़े रहें हमारे साथ। इसी के साथ धन्यवाद।